नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। होली का पर्व आने ही वाला है, हम सभी को भली भांति अच्छे से याद है दोस्तों, लेकिन इस बार बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है कि 6 मार्च को होलिका दहन किया जाए या फिर 7 मार्च को होलिका दहन किया जाए। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से संपूर्ण जानकारी जानेंगे, शुभ मुहूर्त क्या है, किस दिन आपको होली का पर्व मनाना चाहिए ताकि आपके जीवन में सुख समृद्धि का वास रहे और आप जो भी पूजा पाठ करते हैं उसका शुभ फल आपके जीवन में आपको प्राप्त हो। दोस्तों, हर साल फागुन मास की पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन किया जाता है। इसके बाद अगले दिन प्रतिपदा तिथि को रंगों की होली खेली जाती है। होलिका दहन के लिए प्रदोष काल का समय अच्छा माना जाता है। इस साल पूर्णिमा तिथि 6 मार्च से शुरू होगी जो कि 7 मार्च को खत्म होगी। दोनों ही दिन पूर्णिमा तिथि प्रदोष काल को स्पर्श करेगी। ऐसे में तमाम लोगों को इस बात को लेकर बहुत बड़ा कंफ्यूजन हो गया है कि आखिर होलिका दहन किस दिन किया जाए। दोस्तों, तो शास्त्र संबंध में आपको बताती हूँ। पूर्णिमा तिथि 6 मार्च को शाम को छः बजकर सत्रह मिनट से शुरू होगी और 7 मार्च को 2023 मंगलवार को छः बज के नौ मिनट तक रहेगी। लेकिन होलिका दहन का पर्व 6 मार्च को नहीं मनाया जाएगा। 6 मार्च को होलिका दहन न होने का कारण यह है कि इस दिन पूर्णिमा तिथि पर भद्रा का साया रहेगा। 6 मार्च सोमवार को शाम चार बज के अठारह मिनट से भद्रा शुरू हो जाएगी जो कि 7 मार्च तक सुबह पाँच बज के पंद्रह मिनट तक रहेगी। भद्रा का वास में पृथ्वी लोक पर ही होगा। भद्रा के दौरान किसी भी तरह के शुभ काम करना वर्जित माना जाता है, वरना उसके अशुभ परिणाम झेलने हमें पड़ते हैं। दोस्तों, निर्णय सिंधु ग्रंथ में लिखा है कि भद्रा में अगर होली जलाए जाए तो देश को सबसे बड़ी हानि हो सकती है, देशवासियों को बड़े भयानक कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए 6 मार्च को होलिका दहन आप बिल्कुल भी नहीं करें। दोस्तों, 7 मार्च को ही होलिका दहन किया जाएगा जो कि भद्रा मुक्त रहेगी, यह तिथि पूर्णिमा तिथि रहेगी। तो अब हम शुभ मुहूर्त जान लेते हैं कि कौन से शुभ मुहूर्त में आप होलिका दहन करें। दोस्तों, होलिका दहन का सबसे शुभ मुहूर्त छः बज के चौबीस मिनट से प्रारंभ हो जाएगा जो कि आठ बज के इक्यावन मिनट तक रहेगा। इसके मध्य आप होलिका दहन कर सकते हैं। होलिका दहन की पूजा और अग्नि प्रज्वलित हमेशा शुभ मुहूर्त देखकर ही करना चाहिए, तो इस शुभ मुहूर्त में ही आप होलिका की पूजा करें और होली का दहन करें। दोस्तों, होलिका दहन की पूजा के लिए सबसे पहले आप पूर्व दिशा में मुंह करके होलिका को जल अर्पित करें। फिर रोली, अक्षत, फूल, पीली सरसों, गुलाल, मिष्ठान इत्यादि सभी चीज़ें अर्पित करें और एक सूखा नारियल जरूर आप अर्पित करें। गाय के उपले अवश्य चढ़ाएं और उसके साथ साथ नई फसल की बाली, गेहूं की बाली या चने की बालियां जरूर चढ़ाएं।
कम से कम आपको पाँच गाय के उपले या फिर ग्यारह गाय के उपले ज़रूर चढ़ाना चाहिए। एक मुट्ठी सरसों के दाने ज़रूर चढ़ाएं और नारियल सूखा गोल होना चाहिए। यदि आप सूखा नारियल ले रहे हैं तो उस सूखे नारियल के दो हिस्से आप कर लीजिए। उसमें थोड़ा सा जौ, तिल, सरसों का दाना, शक्कर, चावल और थोड़ा सा घी डालकर भर लें और आपस में चिपका कर मोली का धागा उसके ऊपर लपेट के फिर उसे यदि आप होलिका दहन के समय डालेंगे तो घर की जितनी भी नकारात्मक एनर्जी है वह आपकी समाप्त हो जाएगी। घर में आपकी सुख समृद्धि का वास रहेगा। धन संबंधित यदि आपके जीवन में बहुत अधिक परेशानी हो रही है तो यह छोटा सा उपाय यदि आप अपनाते हैं तो जीवन में आपको बहुत अधिक अच्छे लाभों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, कई कई ऐसे छोटे उपाय होते हैं जो कि विशेष शुभ मुहूर्त में किया जाता है। होली का पर्व हम बहुत भली भांति जानते हैं कि हमारे देश में दीपावली के बाद होली का पर्व ही बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। तो यह भी एक बहुत बड़ा पर्व होता है हिंदू धर्म के अनुसार। साइंटिफिक नज़रिए से देखें तो होलिका दहन की लपटें बहुत अधिक लाभकारी मानी जाती है। होलिका की पूजा करने से साधक की हर चिंता दूर हो जाती है, नेगेटिव एनर्जी का नाश होता है। होलिका दहन की अग्नि नकारात्मक एनर्जी को नाश करती है। वैज्ञानिक दृष्टि से देखें तो इसकी लपटें से वातावरण में मौजूद बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं। होलिका पूजा और दहन की में जब हम 11 या 21 परिक्रमा करते हैं तो परिक्रमा करते समय हम जो भी मनोकामना बोलते हैं तो वह भी हमारी जल्दी पूर्ण होती है। तो जब भी आप पूजा समाप्त करते हैं तो उसके बाद आप कच्चा सूत लेकर होलिका की 11 या 21 परिक्रमा अवश्य करें और आपके जीवन में जो भी मनोकामनाएं हैं उसे आप मन में दोहराते रहिए तो आपकी यह मनोकामना जल्द ही पूरी होने के योग बनते हैं दोस्तों। और 8 मार्च को रंगों से भरी होली खेली जाएगी। आप सभी को होली की ढेरों शुभकामनाएं। यह पर्व आपके जीवन के लिए बहुत ही शुभकारी और मंगलकारी हो। I hope आपको ये वीडियो बहुत अधिक पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो यह इन्फॉर्मेशन आप दूसरों तक बहुत अधिक से अधिक शेयर करें और यदि आपके मन में कोई भी सुझाव हो तो कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं। और Astrology से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें ताकि लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.